एसटीएन के खास मुलाकात कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। आज इसी श्रृंखला में हमारे साथ बारह नरेड़ा से आए कवि श्री सौभागमल वैष्णव जी। वैष्णव जी से हम इनके काव्य रचना के बारे में जानेंगे, साथ ही इनके जीवन परिचय के बारे में भी हम जानेंगे, कहाँ से हैं, कहाँ इनकी शिक्षा हुई और कब से इन्होंने काव्य यात्रा का शुभारंभ किया। आइए बात करते हैं सौभागमल वैष्णव जी से। सौभाग जी, आपका हमारे स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है।
आपका स्वागत।
सौभाग जी, आप अपने जीवन परिचय के बारे में बताओ, आप कहाँ से हो, शिक्षा कहाँ हुई आपकी और किस व्यवसाय से आप जुड़े हुए हो?
मैं गांव नारेड़ा से हूँ, बारह के पास में बेड़ा बालाजी धाम से पाँच किलोमीटर नारेड़ा है।
अच्छा। अच्छा।
मैं कक्षा आठवीं तक मैं पढ़ा लिखा हूँ, आठवीं से ज़्यादा मैं पढ़ा भी नहीं, क्योंकि आर्थिक स्थिति कमज़ोर होने के कारण मैं ज़्यादा पढ़ नहीं पाया।
अच्छा। जी। हाँ हाँ।
उस समय मैं पहले हमारे स्कूल में हमें बाबू बंजारा जी पढ़ाया करते थे, तो बाबू बंजारा जी में क्या लिख लिख के पंद्रह अगस्त छब्बीस जनवरी पे गीत देते थे, तो हम जब पंद्रह अगस्त छब्बीस जनवरी पे बोलते थे, तो उससे हमें थोड़ा सा वो लग गया।
बिल्कुल। अरे बहुत बढ़िया।
उसके बाद में आठवीं तक पढ़ाई पढ़ के पढ़ाई छोड़ दी।
हाँ। हाँ हाँ।
फिर मैं एक छोटे से कपड़े की दुकान पर नौकरी करने लग गया।
अच्छा।
तो लगभग मैंने बीस बाईस साल तक कपड़े की दुकान पर नौकरी करी।
बहुत बढ़िया।
फिर मैंने नौकरी करते करते छोड़ दी। अब मैं खुद साड़ी का धंधा करता हूँ, तो साड़ी बेचता हूँ।
अच्छा, मतलब खुद खुद का ही व्यवसाय है वो।
हाँ, खुद का ही है।
अच्छा।
तो अभी मैं साड़ी का ही काम कर रहा हूँ।
तो सौभाग जी, आप पढ़ नहीं सके आर्थिक स्थिति की वजह से, है ना, क्योंकि घर में स्थिति ठीक नहीं थी, है ना।
हाँ जी जी। हाँ, स्थिति ठीक नहीं थी।
उसके बाद आपने देखो बड़ा मतलब दूसरे क्या नौकरी करी बीस साल, फिर उसके बाद चलो अपना एक व्यवसाय तो आपने खड़ा किया, पर ये जो आपने काव्य की जो यात्रा थी ये कब से मतलब शुरू की थी वैसे?
ये काव्य यात्रा पहले से तो मेरी लगन थी सही, पर बीच में मैंने ऐसा कुछ करा नहीं।
हाँ, लगन थी, हाँ। हाँ।
फिर 2018 में मैंने थोड़ा सा एक छोटा सा मेरे गांव में कवि सम्मेलन हुआ ना, तो मैंने भी एक छोटा सा गीत लिखा उसमें।
अच्छा। अच्छा।
तो गीत लिखने के बाद में फिर वहाँ कवि सम्मेलन में पढ़ा, तो उस कवि सम्मेलन में बाबू बंजारा जी, मुकुटमणि राज जी, ये उस कवि सम्मेलन में आए हुए थे।
हाँ हाँ। वाह। अच्छा।
तो इन्होंने मेरी कविता सुनी, तो इन्होंने मैं अच्छी लगी, तो इन्होंने कहा कि अगर तू लिखता रहेगा तो आगे बढ़ेगा।
अच्छा। बहुत बढ़िया।
तो मैंने वहीं से लिखना स्टार्ट कर दिया।
हाँ हाँ।
फिर उसके बाद में मैं खरसा के कलान जगदीश जी भारती जी से संपर्क करा मैंने।
बिल्कुल।
जो जगदीश जी भारती ने मुझे बड़े बड़े मंच भी दिए। आज उनकी कृपा से मान लो कि मैं बहुत मंच पढ़ लिए मैंने, बड़े बड़े मंच बड़े बड़े कवियों के साथ में मैंने कविता पाठ करी है।
बहुत बढ़िया। अच्छा। सौभाग्य जी, देखो कवि बनने के पीछे गुरुओं का हाथ रहता है, है ना?
हाँ।
तो अपने जो हाडौती में बहुत सारे साहित्यकार ऐसे आए, मतलब कवि जो लिखते रहे और गीतकार भी हैं, तो किन किन जो गीतकारों का आपकी लेखनी पर प्रभाव आया?
भाई वैसे तो हमारे गांव में हम तीन कवि हैं, एक तो पवन गोचर है और एक लालचंद सैनी जो भी है आया है, तो मैं लालचंद के पास ही ज़्यादा बैठा हूँ।
अच्छा। अच्छा। जी जी हाँ हाँ। अच्छा।
तो इसी ने ही मेरे को आगे बढ़ाया। पहले मैं जैसे मैंने गीत लिखे तो गीत लिखने के बाद में इसने कहा कि यार ऐसा कर, तू मेरे साथ चल, जो बारह में अखिल भारतीय साहित्य परिषद की काव्य गोष्ठियाँ चलती है, तो मैं उसमें काव्य गोष्ठी में जाता रहा।
हाँ हाँ। हाँ। अच्छा।
तो उस काव्य गोष्ठी से मेरे को वो कवियों से ही प्रेरणा मिलती थी कि कैसे लिखते हैं, क्या लिखते हैं, किस विषय पे लिखते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। सुधार होता गया, सुधार होता गया।
तो हाँ, उसमें सुधार होता गया और उसी आधार पे मैंने गीत लिखना शुरू कर दिया।
चलो एक गीत सुनाओ हमारे दर्शकों को आप।
गीत मैं अधिकतर मैं सभी विषय में मेरे पास गीत है, लेकिन मेरा एक चर्चित गीत है नेट की साड़ी।
हाँ हाँ बिल, बिल्कुल बिल्कुल। हाँ हाँ सुनाओ।
आज का जो फैशन का दौर चल रहा है नेट का, नेट की साड़ी एक ऐसी साड़ी है जो उसको पहनने के बाद में अगर दूर से देखो तो ये पता नहीं लगेगा कि साड़ी पहन रखी या नहीं पहन रखी।
हाँ। बिल्कुल।
और आज की जो औरतें आ रही हैं तो उनको ये पता नहीं है घर में कैसे रहना चाहिए, बड़ों के सामने कैसे रहना चाहिए।
बिल्कुल।
उस आधार पर मैंने एक छोटा सा गीत लिखने का प्रयास किया।
बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, सुनाओ।
नेट की साड़ी पहन के वो अपने पति से कह रही है कि मैं कैसी लग रही हूँ,
हाँ हाँ।
तो वो पति उससे कह रहा है कि भाई ऐसी चीज़ मत पहन अपन घर में तो सादा मतलब हाड़ौती भाषा में मेरा गीत है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
पति कह रहा है, अरे मत पर और काई पर नखराली साड़ी नेट की, थन शरम न आवतारा जेठ की, वो काई पर नखराली साड़ी नेट की, थन शरम न आवतारा जेठ की। आज की औरतें कसे रही है कि हीड़ हीड़ हासे उरी जोर जोर सू बोले, अरे हीड़ हीड़ हासे उरी जोर जोर सू बोले, मुंडा में आवे जे बकदे बात न न तोले, वो थारी आदत अरे तारी आदत पड़ी चकाई ठेठ की, तन शरम न आव तारा जेठ की, तू कोया को न कर कायदो कोया को न पल्लो, अरे कोया को न कर कायदो कोया को न पल्लो, बैठ पलंग पर चढ़ती रव होरी चमक छलो, अरे कोया को न कर कायदो कोया को न पल्लो, बैठ पलंग पर चढ़ती रव होरी चमक छलो, अरे थोड़ी आड़ कर वो थोड़ी आड़ कर कुंदी लगा गेट की, थन शर्म न आव थारा जेठ की।
हाँ बिल्कुल
के छोटो सो बिलावज घणी पेशन मरी यारी। आजकल ऐसी फैशन चाल रही है जो फर्क को कोई पत्ते को ना आधा मीटर कपड़ा में ब्लाउज बना लीजिए।
बिल्कुल सही कह रहे हाँ
के छोटो सो बिलावज घणी पेशन मरी यारी, अतनो नीचे बांध नाड़ो अकल फूट गई थारी। हरी छोटो सो बिलावज घणी पेशन मरी यारी, अतनो नीचे बांध नाड़ो अकल फूट गई थारी। सब न दिखे छे, अरे सब न दिखे छे री टूंडी थारा पेट की, तन शर्म न आव थारा जेठ की। ओ काई फरन राली साड़ी नेट की, तन शर्म न आव थारा जेठ की। के थोड़ी सीख मारी सुन ल तीतरी बना दूं, अरे थोड़ी सीख मारी सुन ल तीतरी बना दूं, वेलवेट को लहंगो कब्जो रेशम को मंगवा दूं, अरे मंगवा दूं ए मंगवा दूं साड़ी सबसू महंगी रेट की, तन शर्म न आव थारा जेठ की।
वाह, बहुत बढ़िया <laughs> कविता सौभागमल जी आपने सुनाई।
ये कविता आज से हमारी बहुत अच्छी चर्चित हो रही है और ये कविता का माध्यम से मैंने बड़ा बड़ा मंच मिले है।
अच्छा। बहुत बढ़िया आपकी ये कविता थी और गीत था। सौभाग जी, जो काव्य गोष्ठियाँ आप बता रहे हो कि अखिल भारतीय जो काव्य गोष्ठी बारह में होती है, तो इसमें क्या होता है, मतलब कहाँ कहाँ से कवियों को आमंत्रित किया जाता है?
हम्म, हम्म। जो हाडौती क्षेत्र में सभी जगह कवि आते हैं, उसमें जो जुड़े हुए हैं ना, तो वो सभी लगभग लगभग आते ही हैं और महीने में एक दो एक दो वही जाती है करीब करीब।
अच्छा, उसमें जी जी। अच्छा। जी जी। तो उसमें जब आप पहली बार जब आप काव्य गोष्ठी में गए होंगे तो आपको कैसा महसूस हुआ था?
पहली बार जो मैं गया तो जैसे पहले तो गया ना, मेरे धक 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 धक, मैंने कहा यार अब कैसे बोलेंगे इनके सामने, अपन को कैसे बोलना पड़ेगा।
क्योंकि बड़े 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 कवि हो।
तो पहले तो मेरा क्या है बोलना क्या है, जैसे मेरा नाम लेते और मेरे तो धक धकी चलने लगी। लेकिन जब सरस्वती की कृपा से मैं जब खड़ा हुआ तो बिल्कुल नॉर्मल हो गया था।
जी। वाह, बहुत बढ़िया। और भी किन किन संगठनों से आप जुड़े हुए हो? जैसे आ, ये जो साहित्य क्षेत्र में जो कौन सा, जैसे आप करसो खेत खलान संस्था से भी आप जुड़े हो क्या?
हाँ, बस करसा खेत खलान से ही हूँ मैं।
तो उसमें आ, क्या सीख मिली आपको उस संगठन?
करसा खेत खलान से ग्रामीण क्षेत्र में जैसे लुप्त हुई जो चीज़ें हैं तो उनको आज कोई याद नहीं कर रहा, तो उसमें क्या है, करसा खेत खलान से अपन को जो डूबी हुई जो है तो उसको बाहर निकालने के लिए करसा खेत खलान से सीख मिली मेरे को।
जी। जी। तो इस तरह के आयोजन होते हैं आपके यहाँ, जो इसमें क्या मतलब काव्य गोष्ठियाँ होती है क्या सभी कवियों को बुलाया जाता है?
हाँ, सभी कवियों को बुलाया जाता है।
अच्छा, सौभागमल जी, जो आपने जो कविताएं लिखी अब तक कितनी लिख चुके हैं आप?
अब तक मेरे करीबन अट्ठाईस तीस कविताएं होगी।
अच्छा, तो क्या इन कविताओं को समेट कर कोई किताब निकालने का विचार है क्या है?
विचार है, मैं सोच रहा हूँ मैं दस बीस कविता अगर सत्तर के लगभग हो जाए ना तो फिर वो अपन पुस्तक निकालेंगे।
हाँ हाँ। अच्छा, बहुत बढ़िया आपका विचार है। तो आपने जो कविताओं के माध्यम से समाज को क्या परोसा, मतलब समाज के लिए क्या लिखा आपने?
समाज के लिए मैंने ये लिखा है अभी, जैसे अपन गाय की पूजा करते हैं <clears throat> तो गाय को अपन माता मानते हैं।
हाँ। बिल्कुल।
आज उसी माता के साथ ये स्थिति हो रही है कि वो जिसके लक्ष्मी से पहले पूजा की जाती है उसको आज रोड पे उतार रखा है।
बिल्कुल।
तो मैंने उस गाय के माध्यम से एक छोटा सा गीत लिखा है।
हाँ हाँ, सुनाइए सुनाइए, बहुत बढ़िया, सुनाओ।
उस गाय को रोड पे घूमते हुए को अपन किससे कहें कि तू किसकी है।
बिल्कुल सही।
तो मैंने भगवान श्री कृष्ण से कहने का प्रयास करा कि भाई आज आपकी गायों के साथ क्या हो रहा है।
हाँ बिल्कुल बहुत हाँ बिल्कुल, सुनाओ सुनाओ।
एक हाड़ौती भाषा में छोटा सा गीत है। भगवान से कह रहा हूँ मैं, अरे काई भूल गयो, काई भूल गयो रे बन वारी अब तू गाया ने चरावो। अरे काई भूल गयो रे गिरी धारी अब तू गाया ने चरावो। आज गाया ने चराबो रे जमू ना पे आबो जाबो। काई भूल गयो रे गिरी धारी अब तू गाया ने चराबो। के तरस रही गाया तारी रे बिन पानी बिन चारा। तरस रही गाया तारी रे बिन पानी बिन चारा। जणो जणो मारे धक्का रे कोई नहीं सहारा। कि जब तक करे चाकरी की रहे धार दूध के आबो। काई भूल गयो रे गिर धारी अब तू गाया ने चराबो। कि गोरक्षक, गोरक्षक के नाम सु अतना गोरक्षक हो रहे थे हिंदुस्तान के अंदर, लेकिन उन्होंने जो गो की रक्षा करनी चाहिए वह वह रक्षा न कर पा रहा।
बिल्कुल सही सही बिल्कुल।
वह कहीं रक्षा करनी चाहिए कि गोरक्षक अस करो जी सेवा एक नई योजना लाओ।
हाँ।
गोरक्षक अस करो जी सेवा एक नई योजना लाओ। अरे जिण जिण ने छीणो हक माँ को वा चरागा छुड़वाओ।
वाह, बहुत
आज गोरक्षक अस करो जी सेवा एक नई योजना लाओ। जिण जिण ने छीणो हक माँ को वा चरागा छुड़वाओ। तो जन्म जन्म को दुख मट जा कागज थैलियां खा मर जाबो।
काई भूल गयो रे गिर धारी अब तू गाया ने चराबो। कि गोरक्षा के नाम राज सू बजट करोड़ा रो आवे, गो सेवा के नाम राज सू बजट करोड़ा रो आवे। सारी गाया सुनी ही डोले ऊंचारा ने कुण खावे। ओ गो सेवा के नाम राज सू बजट करोड़ा रो आवे, सारी गाया सुनी ही डोले ऊंचारा ने कुण खावे। तो या तो झूठ बजट को आबो या बाट झूठ कर खाबो। काई भूल गयो रे गिर धारी अब तू गाया ने चराबो। आज गाय रोड पर आकर भी उनकी काई स्थिति हो रही है।
बिल्कुल।
आए दिन उनका एक्सीडेंट हो रहा है, एक गाय का बछड़ा वो एक्सीडेंट हो जाओ, चार पांच गाय वहाँ इकट्ठी होकर और वहाँ खड़ी रहे, तो मन ऊपर काई कल्पना करी।
बिल्कुल। बिल्कुल। हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
सड़क बहे खून की धारा गाया री मोता होरी, सड़क बहे खून की धारा गाया री मोता होरी। देख दशा बेटी की गोमा खड़ी खड़ी छेरोरी।
वाह, बहुत
हाय कान अब कोने बस की, हाय श्याम अब कोने बस की, गोबन धरती पे आबो। काई भूल गयो रे गिर धारी अब तू गाया ने चराबो। एक समय ऊंचो काना जी थे ढोर चराता डोले, एक समय ऊंचो काना जी थे ढोर चराता डोले। अब द्वारिकाधीश बण्या जे गाया सुन बोले। आज एक समय ऊंचो काना जी ते ढोर चराता डोले, अब द्वारिकाधीश बण्या जे गाया सुन बोले। आज बिसुर गयो काई स्वाद कान जी माखन मिश्री रो खाबो। काई भूल गयो रे गिर धारी अब तू गाया ने चराबो।
वाह सौभाग्य जी, वास्तव में जो आज स्थिति गायों की है उस पर आपने जो व्यंग्य दिया और जो सरकारों पे भी और जो गोरक्षकों के जो करना चाहिए वो वो नहीं हो पा रहा।
हाँ, वो नहीं कर पा रहे।
आपने बहुत बढ़िया व्यंग्य का इसमें पुट दिया है और वास्तव में जो स्थिति है वो उसका बखान आपने वर्तमान का किया है। सौभाग्य जी, आप आगे भी कोई इस तरह आपका साहित्य काव्य लेखन जारी रखना चाहेंगे, क्या मानते हैं आप?
नहीं, मैं तो यही चाहता हूँ कि मैं मेरा आगे से आगे बढ़ता रहे। मेरे को इसमें बहुत अच्छी रुचि लगी है।
जी।
हाँ।
सबसे बढ़िया बात तो ये लगी कि आप व्यापार करते हो और व्यापार ऐसा करते हो कि जिसमें समय नहीं मिल पाता, फिर भी आप अपना काव्य लेखन कैसे कर लेते हो?
वो मेरा समय ऐसा है, मैं व्यापार करता हूँ साड़ी का, तो मेरा दुकान नहीं है, मैं फेरी करता हूँ मोटरसाइकिल से।
जी। अच्छा। अच्छा अच्छा।
और मेरे क्या है, जैसे गांव में घुस गया तो फेरी कर ही ली गांव में जो ग्राहकी कर, एक गांव से जब दूसरे गांव में जाता हूँ तो मेरी मोटरसाइकिल पे कल्पना चलती रहती है और मोटरसाइकिल पे मेरे चलते चलते गीत बन जाता है।
हाँ जी। हाँ हाँ। अरे वाह, बहुत बढ़िया है। अरे वाह, बहुत बढ़िया है। ये बहुत बड़ी खूबी है सौभाग्य जी आपके अंदर की चलते चलते कल्पनाएं मतलब मस्तिष्क में और वो गीत का रूप ले लेती है।
हाँ, कल्पना से गीत का रूप ले लेती है। जो भी मेरे को दिख जाता है, कोई अच्छी चीज़ दिख जाती है तो मेरे को उसमें उसके अंदर घुस जाता हूँ मैं, उसमें पूरी खोज कर लेता हूँ कहाँ से कहाँ तक अपने क्या कर क्या लिखना चाहिए।
बहुत बढ़िया। जी जी। आपने सबसे बड़े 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 मंच का मतलब साझा किए, बताएं।
हाँ जी, मैं जैसे बारह का डोल मेला मंच है और अभी भी मैं कनवास में पढ़ के आया हूँ, बपावर में पढ़ी है, अच्छे कवियों के साथ में करीबन पच्चीस तीस मंच मैंने कर लिए।
जी। जी। अच्छा। वैसे किन किन जो कवि है उनका ज़्यादा मतलब आप प्रभाव मानते हैं, जो आपने सुने होंगे पहले भी किसी के?
मैं मैं सबसे अधिकतर ज़्यादातर तो मुकुटमणि राज जी को, प्रेम जी शास्त्री को, मैं ऐसे इनको मैं सुनता रहता हूँ।
हाँ।
इनके गीतों से मेरे को ये मिलता है कि ये कहाँ से क्या चीज़ लिख रहे हैं, किस जगह विषय में लिख रहे हैं, तो ये कवियों की मैं कविता सुनता रहता हूँ तो उससे भी मेरे को प्रेरणा मिलती रहती है।
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। बाबू बंजारा जी का आपने नाम लिया है, बाबू बंजारा जी यहाँ इस कार्यक्रम में आ चुके और उनकी सोच भी बहुत अच्छी है और कई लोग कहते हैं कि उन्होंने कई कवियों को आ, मतलब कई लोगों को एक कवि कवित्व में ढाला, ऐसा मानते हैं आप?
हाँ नहीं, वो क्या है, मैं तो मेरे तो पढ़ाया भी है तो मेरे तो गुरुजी भी है वो, और पहले उन्होंने लिख लिख के भी दी थी, बाकी उसके बाद बीच में मैं बहुत गैप हो गया था।
जी जी। अच्छा।
हाँ, फिर जब से मैं इसमें घुसा तो मेरे को फिर दोबारा से उनसे होगी।
हाँ।
अधिकतर मेरी जगदीश जी भारती से से ही ज़्यादा मेरी ये हुई है, करसा खेत खलान के माध्यम से।
बिल्कुल। तो जगदीश जी भारती जी अच्छा साहित्यकारों के लिए काम कर रहे हैं और साहित्यकारों को जो दबे कुचले जो साहित्यकार जो लिखना तो जानते हैं उनको प्लेटफार्म भी दे रहे हैं।
बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
ये बहुत बढ़िया आप लोगों का संगठन है जो अच्छा काम कर रहा है हाडौती के अंदर।
हाँ,
जाते जाते एक कविता आप और सुनाइए हमारे दर्शकों को।
अभी भगवान श्री राम मंदिर का जब निर्माण हुआ था, मंदिर का निर्माण, तब मैंने हिंदी में लिखता नहीं हूँ मैं, बाकी ये एक गीत लिखने में आ गया वो वो यूँ मान लीजिए आप हाड़ मिक्स हिंदी है ना।
हाँ हाँ। हाँ हाँ लिखो, बढ़िया बढ़िया। हाँ हाँ। हाँ हाँ बिल्कुल ठीक है, सुनाइए आप तो।
जब भगवान श्री राम जी का मंदिर का जब उद्घाटन हुआ, गृह प्रवेश हुआ, तो मैंने एक छोटा सा गीत लिखा है।
हाँ।
लहर लहर लहराए भगवान और लहर लहर लहराए भगवान, जन्मभूमि अयोध्या धाम। जय श्री राम बोलो यारों, जय श्री राम जय श्री राम। कि सफल हुआ ये जन्म हमारा, सफल भाग्य की रेखा। सफल हुआ ये अब तक जीना, मंदिर बनते देखा। तो 22 जनवरी, 22 जनवरी 2024 गृह प्रवेश सिया राम। जय श्री राम बोलो यारों, जय श्री राम बोल राम। के दर्शन के प्यासे थे प्रभु हम जी भर प्यास बुझाई। ओ दर्शन के प्यासे थे प्रभु हम जी भर प्यास बुझाई। कब से बाट निहारे अखियां अब आए रघुराई। तो राम नाम धुन, राम नाम धुन गूंज उठी अब सर गलियर ग्राम। जय श्री राम बोलो यारों, जय श्री राम जय श्री राम। के द्वापर त्रेता से खुशियाँ अब कलयुग में भी होगी। अरे द्वापर त्रेता से खुशियाँ अब कलयुग में भी होगी। रामचंद्र के राज तिलक की चर्चा करेंगे जोगी। तो देवलोक से, देवलोक से देव पधारे और पधारे चारों धाम। जय श्री राम बोलो यारों, जय श्री राम जय श्री राम। कि सनातनी सब करे विनती, सुनो प्रभु अर्ज हमारी। ओ सनातनी सब करे विनती, सुनो प्रभु अर्ज हमारी। राम राज्य तो आ गया अब मथुरा की बारी। ओ राम राज्य तो आ गया अब मथुरा की बारी। तो रास बिहारी, रास बिहारी रास रचाओ, राधा संग घनश्याम। जय श्री राम बोलो यारो, जय श्री राम जय श्री राम।
बहुत बढ़िया भगवान राम पे आपने कविता सुनाई, बहुत अच्छी लगी। ये थे हमारे साथ सौभागमल जी वैष्णव कवि हैं और बहुत अच्छी इन्होंने गीत आप लोगों तक पहुंचाए। कई शिक्षाप्रद इनके गीत जो आज भी कई मंचों से सुने जा सकते हैं। आज ये हमारे स्टूडियो में पधारे, आपका बहुत बहुत।
आपका बहुत बहुत आभार है जो आज हमें ऐसा मौका दिया, नहीं तो हम छोटे लोगों को कौन सुनता है।